बॉलीवुड इंडस्ट्री में जो एक्टर्स काम करते हैं सबका कोई ना कोई पास्ट होता है। जब ये एक्टर्स छोटे लेवल पर होते हैं तब इनसे इनके पास्ट के बारे में कोई पूछता नहीं और कोई पूछता है तो भी ये बताते नहीं हैं। लेकिन जब बड़े स्टार बन जाते हैं तो फिर किताबें लिखकर अपने पास्ट को बताते हैं और उनका मजाक बनाते हैं। ये एक सोसाइटी में माहौल भी बना हुआ है। जब आप ज्यादा अमीर नहीं हो, आपके पास ज्यादा पावर नहीं है, तब अगर आप ऐसी बातें करते हो अपने पास्ट को लेकर तो फिर आपको बुरा नेचर वाला या बुरा कैरेक्टर वाला कह देते हैं, लोग आपको जज कर देते हैं। लेकिन जब आप एक बहुत बड़े लेवल पर पहुंच जाते हो, पैसा, पावर सब कुछ आ जाता है, तब आप ऐसी बात करते हो तो फिर लोग कहानियों की तरह सुनते हैं, इंटरेस्ट से सुनते हैं। और ऐसा ही कुछ है Priyanka Chopra का भी किस्सा। एक टाइम था जब प्रियंका का हर दूसरे दिन किसी के साथ नाम जुड़ा करता था, लेकिन आज प्रियंका एक ऐसे लेवल पर है कि वो जो भी बात बोलती है वो एक बहुत बड़ी खबर बनती है। और ऐसा ही एक किस्सा Priyanka Chopra का भी है जब वो टेंथ स्टैंडर्ड में थी और अपने Boyfriend के साथ फिजिकल रिलेशनशिप्स बना रही थी। प्रियंका ने अपनी किताब में इस इंसिडेंट का जिक्र करते हुए कहा था कि उनके घर पर उस दिन उनका Boyfriend आया था और दोनों किस करना, हग करना ये सब कर रहे थे। इसी दौरान प्रियंका की मौसी वहां पर आ गई, जिसके बाद प्रियंका ने अपने उस Boyfriend को अलमारी में छिपा दिया। प्रियंका ने बताया कि मैं और मेरा Boyfriend बॉब, हम दोनों आराम से बैठकर टीवी देख रहे थे, हाथों में हाथ डाले हुए थे और आगे भी कुछ मामला बढ़ता, लेकिन तभी मैंने खिड़की में से देखा कि मेरी आंटी, मेरी मौसी जो है वो आ रही थी और तब मैं डर गई और मैंने बॉब को अलमारी में छिपा दिया। जैसे ही मौसी घर आई तो मौसी को प्रियंका पर शक हुआ। मौसी ने घर की तलाशी लेनी शुरू की, जिसके बाद मौसी प्रियंका के रूम में पहुंची और वहां पर उन्हें अलमारी खोलने को कहा। जब प्रियंका ने डरते हुए अलमारी खोली तो मौसी देखकर दंग हो गई कि अंदर से बॉब निकला और इसके बाद मौसी प्रियंका पर बहुत भड़की और प्रियंका की मदर जो कि इंडिया में थी उन्हें कॉल करके प्रियंका का ये पूरा कारनामा बताया। वैसे ये पहली बार नहीं है जब Priyanka Chopra के साथ ऐसा हुआ हो। Priyanka Chopra जब एक्ट्रेस बन गई तब भी वो एक बार पकड़ी गई थी, तब जब I T raid पड़ी थी उनके घर पे और वहां से शाहिद कपूर निकले थे। ये वो टाइम था जब प्रियंका और शाहिद एक दूसरे को डेट कर रहे थे।